आपके सामने बात करने से पहले थोड़ा सा थोड़े थोड़े पेशे आज़े आज़ें लेकिन देखें मैं तो ख्याल था सजाए मौत इनका दिल था सुनाने का जो रिज्वान अबासी ले तो मांगा था सजाए मौत अब जिस तरह यहां कल जिस तरह यह आप यह कह रहे हैं सिल्मान सब्दर साब बता रहे हैं कल कोट का तो मैंने आके लॉयर से आज बें यहां लॉयर से कोट में मैंने का आप लोगों के लिए हमारे लिए तो पहला एक्सपीरियंस है क्या यह आप लोगों को लॉयर को पता थ आपको पता था इस किसम के जाज़ेश हैं आप सारे मुझे यहां बैटके बता रहे हैं इनकी बैगराउंड की है सब की आप लोगों को यह पता था आपके अप्रूबल के साथ जाज़ेश अपॉइंट होते हैं ताके हम लोगों को यह इस किसम का पाकिसान की अवाम को यह इ जमेदारी नहीं बनती लॉज असोसियेशन की के पाकिस्तान में जो इस किसम के इनसाफ देने के दारे पर ऐसी कुर्सी पर आप लोगों को बठाते हो आप उसकी उसकी काउंटबिलिटी कहों से होई थी अब इस जजज हसनात की बचारे को तो कोई इंस्ट्रक्शन दे ही रह पाकिसान को पता है जो कल उसने तमाशा लगाया वो तो जो इंस्ट्रक्शन दे रहे थे उनका भी मजाक औरवा दिया है उन्होंने कल परसों में तब सैटर्डे को और मंडे को जो इस बचारों ने जो एक एक्स प्राइम मिनिस्टर और एक एक्स फॉरंड मिनिस्टर उनक होना था क्रॉस एग्जामिनेशन होना था फॉरंण सेकर्टरी का भी इंबैसिडर का भी झाल उस ठाब खान दिव होना था यह टीम जब को बता देती हो कौन से नाम सामने आने थे अब सब को पता होगा शुरू से बता रहे हैं इसर 沒有 kr कि नाम ना आ जाएं क्रॉस एग्जामिनेशन में आप सोचें आज इनसाफ का जनाजा निकाला गए बस और आपका ख्याल है कि हम यह अराम से बैटें हम हाई कोट आई थे इनके साथ कि जो कल तमाशा लगा है जो हमारे लॉइस को उन्होंने बाहर कर दी आप सोचें इनके ल मैं बात कर रही हूं वो लॉयर के साथ जो इन्होंने पॉइंट किया जो बिचारा कह रहा था मुझे अपनी नौकरी की मसीबत है तो मैंने उसको कह दिया कि आपको अपनी नौकरी की फिकर है यहां पे इन लोगों को सजा मौत या 14 साल सजा हो सकती यही मैंने कह दिया ना आगे से जजज साब ने मुझे क्या का और बड़ी बत्तमीजी से उनोंने का आप धंकियां दे रही हैं इसको आप धंकियां दे रही हैं मेरे ओपर चीखना चुरू हो गए या इस लिए हम घरों से निकलें ताकि ऐसे इसे इनसान बहां बैट कर फैमली के ओपर भी बदमा हैं आज 200 केस हवा में उड़ जाएंगे एक मिनट में कितनी देर लगेगी सब को पते ना 200 केस एक मिनट में उड़ते कैसे हैं मैं तो सबसे समझा रही है बंदे कैसे हैं जो कल हुए ये तो हमें समझा की बंदे कैसे हैं अब उड़ाना भी किसी को आता है और बनाना भी आत कोई फिकर ना करें इम्रान खान असूल के मताबग शाम मेमूद असूल के मताबग लॉग के उपको बिगार नहीं तोड़ेंगे वो और जो अनके केसेज़ हो वो फेस करेंगे एक चीज़ लोगों ने बहुत लोगों ने कांटाइट करके कहा कि ये देखें ये लोगों पर उस्तियाल लागा मैं ने कहा एक बात सुने अब तो इस चीज़ के लिए अपने प्रासे करेंगे इसके लिए कोई इश्तियाल करने की तमाशा करने की तो कोई जरूट नहीं लेकिन अब और भी लाजम हो गया सब के ओपर इस नजाम को अगर हमने कबूल नहीं करना अपनी वोट डाके डालें बस और कुछ भी ना करें सिर्फ वोट डालें अगर आपने इमरान खान की जो सिचुएशन है जो हमारे साथ भी कलिये ही होगा जो आज इमरान खान और शाममूद एक्स प्राइम मिनिस्टर फॉर्ण मिनिस्टर के साथ इस किसम की क्रिमिनल बेंसाफी हो स होती तो हमारे साथ भी सबके साथ होगा अपने आपको इस बेंसाभी से बचाना है आठ फरवरी को सारा फोकस होना चाहिए आठ फरवरी और अपना वोट सब जाके डाले और इससे बेतर इंतकाम कोई नहीं है मैं आपको खान साथ की आखरी बात बताना चाहूंगा कि कल जब साड़े साथ बज़े बुकला को बार कर दिया गया और एक फ्रॉडूलेंट प्रॉसीडिंग्स शुरू हो गई तो इमरान खान साथ ने मुझे का कि सल्मान मुझे इजाज़त दें मैं अपने सेल वापस ज कि अजयू है कि यह थो कि अजयू है झाल झाल